हेलो फ्रेंज, वेलकम टुए 24 नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गॉर्मेंट आफ रारस्थान सेकेंडरी एजुकेशन की नियू रिकुर्मेंट नोटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म अपलाए प्रोसेस के बारे में तो फ्रेंज से यहाँ पर जो यह नोटिफिकेशन है यह आपके रारस्थान में समविदा टीचर पोस्ट के लिए जारी की गई है जो की फ्रेंज से असिस्टेंट टीचर पोस्ट के लिए है और आप इसके लिए ओनलाइन आवेधन कर सकते हैं और इससे लिटेर जानकारी आ से आपको आने वाली सारी अपडेट से मिल सके तो यहाँ पर देखिए फैंस यह राजस्तान सिंगल साइनोन का पोर्टल है जहां से आप इसमें ओनलाइन आवेदन करते हैं आवेदन करने के लिए सबसे फ़हले रजिस्टेशन आपको करना होगा अगर आप पहले से रजिस् से भी लॉगिन करके आप रजिस्टेशन कर पाएंगे यहाँ पर जनलाधार या एंडॉल्मेंट नमबर यहाँ पर डालेंगे ने स्टेप पर किलिक करेंगे तो आपको आपका नाम मिल जाएगा और उस नाम को सेलेट करके आप जो है वो SSO ID बना सकते हैं SSO ID बनाने के बा अधर एप्स का एक option मिलता है आप इस पर किलिक करेंगे और इसके बार आपको requirement portal नाम से इस link को किलिक करना है और यहाँ पर link पर किलिक करने के बाद आपके सामने friends से जो dashboard है requirement portal का वो आपके सामने open हो जाएगा तो यहाँ पर friends से देखिए जब आपका यह option यहाँ पर open हो ज करेंगे इसके बाद देखिए multiple options आपके सामने है तो आप यहाँ पर level 1 के लिए level 2 के लिए जिसके लिए apply करना चाहे वो आप select कर सकते हैं और इसमें भी देखिए TSP और non-TSP area है TSP area में सिर्व वही candidate apply कर सकते हैं जो कि TSP area से belong करते हैं अगर friends आप other state candidate है या friends आप non-TSP area से belong क को करना है तो आपको friends इस option को select करना होगा इसके बाद friends से आपके सामने कुछ इस तरह का interface यहाँ पर open हो जाएगा तो यहाँ पर friends से option open होने के बाद friends से यहाँ पर देखिए जो basic जानकारी है वो आपको automatic fill up मिलेगी अगर आपने OTR fill किया हुआ है नहीं किया हुआ है OTR तो आप यहा पर manual fill कर सकते हैं तो आपका नाम आपका जेंडर आपका father name आपका mother name आपका DOB क्या है इसके बार आपकी category क्या है आप PhD candidate है या नहीं है वो आप select कर सकते है इसके ललावा किस अर्दियू क्या है तो आप यहाँआ से select कर पाएंगे इसके बाद आपका religion क्या है वो आपको यहाँ पर select करना है इसके बाद फैंसे यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जाएगा वैभाईक इस्थी आपकी क्या है तो आप married है, unmarried है वो आप select कर सकते हैं आपके जीवन साथी का नाम क्या है, एक से अधिक जीवित पतिया पतनी है या नहीं है इसके बाद फैंसे यहाँ पर देखिए आपने शादी में दहिज सुईकार किया है नहीं किया है और आपके बच्चों की संख्या क्या है या आपको यहाँ पर mention करनी होगी इसके बाद फैंसे next option जो आपका आएगा applying for का आएगा कि आप यहाँ पर belong करते हैं अगर schedule area से तो ही आप यहाँ पर yes करेंगे अगर आप non-tsp area से belong करते हैं आपको no करना होगा आपका पूरा address क्या है with state, with district वो आपको यहाँ पर select करना है और आपका pin code mention करना है यहाँ आपका correspondence, correspondence होता है आपके present का address अब present और permanent same है तो आप CMS पर click कीजिए अलग-अलग है तो आप अलग-अलग entry कर सकते हैं और उसके बाद आप पर दिये गए next app पर click कर देंगे इसके बाद friends, second option है personal details का, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है nationality, nationality आपको select करनी है आपका home state और home district आपको select करना है अगर आप schedule area से आते हैं और आपने उसमें yes किया है तो आपको यहाँ पर कुछी district देखने को मिलेंगे राष्थान के आपका कोई home block है, तहसील या city आपकी कौन सी है वो आपको select करनी है, village या गाउं कोई है तो आप वो आप select कर सकते हैं आप settled हुए हैं, इंडिया में किसी other country से तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं नीचे friends अगर आप ex-servicemen है तो yes कर सकते हैं, service type आपका क्या है वो आपको select करना होगा और आपकी जानकारी आप provide करेंगे नहीं तो आप no कर सकते हैं sports person है तो yes कर सकते हैं, ex-prisoner है तो yes कर सकते हैं, exiting state government employee है तो yes कर सकते हैं, family annual income अगर आपकी यहाँ पर है तो आप yes कर सकते हैं पर उस condition में आपको आय प्रमान पत्र भी बाद में शू करना होगा डीवी में इसके बाद कोई criminal record आपके खिलाफ है या नहीं है आप उसकी जानकारी देंगे और उसके बाद next step पर click कर देंगे यहाँ पर आने की बाद fans अब आपको देखिए जो qualification section है यहाँ पर in case पर आपको click करना है अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले है 10th 10th पर आपका note applicable यहाँ पर रहेगा इसके बाद board का नाम आपका roll number आपका percentage आपका year of passing देना है duration देनी है आपके यहाँ पर इस course की जो कि मन्त में आप देंगे और कितने मसे कितने numbers आपके आए है और यहाँ पर आपको देनी है आपकी passing जो आपकी date है वो आप यहाँ पर mention करेंगे तो आपको friends से यहाँ पर simply जो आपका date of passing है जो कि आपकी mark sheet पर available है वो आपको select करना है इसके बाद senior secondary में friends से आपके पास किस subject group आपके पास रही है आपके university या बोड का नाम same आपका roll number, percentage, passing year, duration year इसके लिएवा numbers कितने है और passing year क्या है वो आपको देना है degree आपके पास friends से यहाँ पर जो भी है आप उसकी जनकारी यहाँ पर provide कर सकते हैं additional को information है तो आप उसकी जनकारी दे सकते हैं पीजे डिग्री आपके पास है, तो सेम आप यहां पर पीजे डिग्री की जानकारी भी दे सकते हैं, इसके बार है दिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजूकेशन, तो friends, यहां पर देखिए अगर आपके पढ़on इन एलिमेंट्री एजूकेशन है, तो आपको देना है, आपके board या university का नाम देना है, जो कि read conduct कराती है, इसके बार roll number देना है, सेम आपका friends से यहाँ पर year of passing वगएरा है, वो आप यहाँ जानकारी प्रोवैड करेंगे, percentage और marks आपको यहाँ पर देना होगा, तो यह basic जानकारी है, जो कि आपके qualifications से related है, आपके पर जो marks sheet और certificates available है, आप उसके according जानकारी यहाँ फिल करेंगे, इसके बार friends से आप नीचे आएंगे, नीचे आने पर friends से यहाँ पर देखिए, आविदक ने उच्च माद्यमी की पढ़ाई किस माध्यम से की है, वो आपको यहाँ select करना है, इसके बार friends से यहाँ पर percentage calculation आपकी आ जाएगी और उसके बार आप next step पर click कर सकते हैं, इसके बार friends से यहाँ पर देखिए, अब आपको photo and sign upload करने हैं, और उसके बार friends से कोई body mark है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप blank छोड़कर next step पर click कर देंगे, इसके बार friends से यहाँ पर जो preference section है, यहा preference आपको देनी होगी, तो preference आप अपने according यहाँ पर enter कर सकते हैं, जो भी preference आपको सबसे पहले starting में देनी है, इसके बार friends से next option आपको मिलता है, यहाँ पर preview section, preview section को ध्यान से check कीजिए, इसके बार आपको लगता है को गलती है तो आप इसे update कर सकते हैं, और आपको लगता है क pay fee वाले option पर click करेंगे payment करने के लिए, इसके बार friends से आपको इस data को okay करना है, okay करने के बाद इमें यतरे एगरेटर के जो option है, इसमें आप net banking या एगरेटर कोई भी option को select करें, यहाँ पर friends से आप build desk को select कर लेंगे और उसके बार पेनाओ पर click कर देंगे, और click करने के बार friends से थोड़ा साब को wait करना होगा, इसके बाद आपके सामने देखे, credit card, debit card, net banking, multiple options आजाएंगे, तो आप चाहें तो debit card use करें, net banking use करें, आप यहाँ पर payment कर सकते हैं, तो card details को आपको यहाँ फिल करना है, और उसके बाद make payment वाले option पर click करना है, और जैसे ही payment आपका verify होगा, आप अपना final print out निकल कर अपने पास से रख पाएंगे, तो यहाँ पर friends इस वीडियो हमने बात की, कैसे आप रास्तान समीधा teacher का online form अपलाई कर सकते हैं, अगर आपको हमारा यह update पसंद आया है, तो like, subscribe शे जरू कीजिए, और बागी की जानकारी के लिए, ऐसे ही बने रह ही हमारे साथ, देखते रही हमारा YouTube channel, अलास थैंक्स पूर वाचिंग